Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Taj Mahal metro station का काम शुरू होगा December में। भूमिगत मेट्रो स्टेशन ताजमहल की खुदाई December के तीसरे सप्ताह से शुरू होगी। रामलीला ग्राउंड से पहले एक टनल बोरिंग मशीन का प्रयोग होगा। एक माह के बाद दूसरी मशीन का प्रयोग होगा। मशीन के प्रवेश के लिए खुदाई स्थल बनाया गया है। वहीं uttar pradesh metro rail corporation की टीम ने पहले डिपो की लाइन को घुमाव देने के लिए कर्व you girder का निर्माण पूरा कर लिया। स्टूडेंट्स को मुफ्त स्मार्टफोन व टैबलेट के साथ मिलेगी सरकार की अहम योजनाओं की जानकारी। 5G technology launch होते ही देश इंटरनेट क्रांति के नए युग में प्रवेश कर चुका है। इसी के साथ uttar pradesh की योगी आदित्यनाथ सरकार ने राज्य के प्रत्येक गांव में 5G speed से इंटरनेट पहुंचाने का संकल्प लिया। इसके अलावा प्रदेश में छात्र छात्राओं को स्मार्टफोन और टैबलेट बांटने का काम भी तेजी से चल रहा है। इसके जरिए विद्यार्थी अपने पाठ्यक्रमों को डिजिटल तकनीक के माध्यम से समझ सकेंगे। साथ ही सरकार की योजनाओं की जानकारियां भी अब उन्हें प्री लोडेड उपलब्ध कराई जाएंगी। UP के 75 जिलों के लिए बड़ी राहत, online मिलेगा license. UP के उद्यमियों को बड़ी राहत मिली है। श्रम विभाग ने नए कारखानों के लिए online license देने का सिस्टम शुरू कर दिया। श्रम विभाग की साइट पर नक्शा और फॉर्म भरकर अपलोड करने के एक महीने के बाद license मिल जाएगा। इसी प्रक्रिया के तहत पुराने कारखानों के license के नवीनीकरण भी online हो सकेंगे। CM Yogi 8 October को करेंगे Mission Niramaya. CM Yogi Adityanath Mission Niramaya अभियान की शुभारंभ 8 October को एसजीपीजीआई के कन्वेंशन सेंटर में करेंगे। इस मिशन का उद्देश्य नर्सिंग और पैरामेडिकल छात्र छात्राओं को गुणवत्तापूर्ण प्लेसमेंट, करियर काउंसलिंग और आकांक्षी करियर बनाना है। इस मौके पर डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक और राज्य मंत्री चिकित्सा शिक्षा, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य परिवार कल्याण मयंकेश्वर शरण सिंह मौजूद रहेंगे। पौधारोपण की अब 3 वर्ष तक लगातार होगी जांच। uttar pradesh सरकार हरियाली बढ़ाने के लिए हर वर्ष बड़ी संख्या में पौधारोपण करवाती है। पौधे लगाने के बाद ये अधिक संख्या में बचे रहें, इसके लिए भी कई तरह के प्रयास किए जा रहे हैं। भारतीय वन सर्वेक्षण से थर्ड पार्टी जांच कराने के साथ ही वन विभाग अपनी अनुश्रवण इकाई को भी इस महत्वपूर्ण काम में लगाने जा रहा है। अब पौधारोपण की लगातार 3 वर्ष तक जांच की जाएगी। Ghaziabad में 20 दिन तक सिर्फ एक समय आएगा पानी। उत्तराखंड के हरिद्वार से गंग नहर बंद होने के कारण न केवल Ghaziabad बल्कि गौतम बुद्ध नगर और दिल्ली के लोगों को भी पानी की किल्लत का सामना करना पड़ेगा। तकरीबन एक महीने तक 3 शहरों के लाखों लोगों को गंगा जल की समस्या झेलनी पड़ेगी। Ghaziabad में 6 October से नगर निगम द्वारा नलकूप से पानी की आपूर्ति की जाएगी। दीपावली पर लोगों को फिर पानी की किल्लत से जूझना पड़ेगा।
CM ने तेंदुए के बच्चे को पिलाया दूध, दो शावकों का किया नामकरण। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को शहीद अशफाकुल्ला खान प्राणी उद्यान का दौरा किया। इस दौरान वे तेंदुए के शावक को दूध पिलाते दिखे। इस दौरान उन्होंने तेंदुए के दो बच्चों का नामकरण किया। उन्हें चिड़ियाघर के अस्पताल में रखा गया है। CM Yogi इससे पहले 18 मार्च को गोरखपुर चिड़ियाघर आए थे। तब उन्होंने हर और गौरी नाम के दो गेंडों को केले खिलाए थे। Railway फिर शुरू करेगा platform vending की सुविधा, सीट पर मिलेगा चाय नाश्ता। भारतीय Railway स्टेशन पर यात्रियों को आसानी से चाय और खाना मिल सकेगा। वेंडर भी खुलकर यात्रियों को चाय और खान पान का सामान देंगे, लेकिन स्टेशन पर घूमने वाले स्टॉल संचालक को वेंडर license फीस जमा करनी होगी। Railway की नई केटरिंग व्यवस्था 10 अक्टूबर से लागू होगी। स्टॉल संचालक दो से अधिकतम चार वेंडर तक रख सकेगा। संचालक को license फीस का पांच फीसदी फीस जमा करनी होगी। काशी में घूमने के लिए टिकट को नहीं पड़ेगा भटकना। UP में राज्य सरकार काशी आने वाले पर्यटकों के लिए एक रियायती और आकर्षक प्लान बना रही है। इसमें एक ही पास से धार्मिक स्थल और ऐतिहासिक धरोहरों को देखा जा सकेगा। इसके लिए अलग अलग टिकट नहीं लेनी पड़ेंगी। जितने भी धार्मिक और ऐतिहासिक स्थल देखने हैं उनके लिए केवल एक पास लेना होगा। इससे पर्यटकों को सुविधा मिलेगी और हर स्थल पर टिकट के लिए भटकना नहीं पड़ेगा और न ही लाइन लगानी होगी। 15 अक्टूबर तक स्नातक प्रवेश के लिए online रजिस्ट्रेशन शुरू। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में स्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश लेने वाले छात्रों के लिए खुशखबरी है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पंजीकरण शुरू हो गया है। आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर पंजीकरण की सभी औपचारिकताओं को पूरा करने के बाद इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने दिशा निर्देश जारी कर दिया। साथ ही online पंजीकरण के लिए लिंक भी वेबसाइट पर अपडेट कर दिया गया। Online पंजीकरण की आखिरी तारीख 15 अक्टूबर रखी गई। UP बोर्ड की कॉपीज चेक करने के बाद भी शिक्षकों का आठ करोड़ से ज्यादा पेमेंट बकाया। uttar pradesh माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की कॉपीज का मूल्यांकन किए कई महीने बीत गए, लेकिन अब तक शिक्षकों को उनका वेतन नहीं मिल पाया। दरअसल बजट के अभाव के कारण कॉपीज के मूल्यांकन में शिक्षकों का आठ करोड़ से ज्यादा का पारिश्रमिक बकाया है। ये पूरा पेमेंट साल 2018, 19 और 20 का है, जिसे लेकर शिक्षकों में भी निराशा है। बता दें कि ये जानकारी प्रदेश सरकार ने सदन में मानसून सत्र के दौरान दी। साथ ही सरकार ने सदन को आश्वस्त भी किया कि समय से भुगतान न करने वाले अधिकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। UP निकाय चुनाव की तैयारी और तेज, 20 तक पूरा होगा आरक्षण। नगर विकास विभाग ने निकाय चुनाव की तैयारियां तेज कर दी हैं। नए और सीमा विस्तार करने वाले निकायों से वार्ड्स में रैपिड सर्वे यानी पिछड़ों की गिनती का काम पूरा कराते हुए 20 अक्टूबर तक रिपोर्ट निकाय निदेशालय को अनिवार्य रूप से पहुंचाने का निर्देश दिया गया है। गृहमंत्री अमित शाह आएंगे काशी, बिहार से लौटकर बनारस में आराम करेंगे।
गृहमंत्री अमित शाह 11 अक्टूबर को एक दिन दौरे पर बनारस पहुंच रहे हैं। वो दिल्ली से बाबतपुर एयरपोर्ट से होते हुए बिहार जाएंगे। वहां से लौटकर सर्किट हाउस में पांच घंटे प्रवास करेंगे। रात में वो दिल्ली को लौट जाएंगे। सर्किट हाउस में वो काशी क्षेत्र, जिला व महानगर पदाधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। वो वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारियों के साथ भी बैठक कर सकते हैं। जिला प्रशासन के मुताबिक गृह मंत्री सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट पर दिल्ली से बीएसएफ के हेलीकॉप्टर से बाबतपुर एयरपोर्ट पर पहुंचेंगे। ताजमहल देखने का मजा होगा दुगना, एक ही स्थान से किला और यमुना का भी दीदार। uttar pradesh में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ताज नगरी आगरा में उद्यान विभाग ने ताजमहल के साय में खास टावर बनाया। इस टावर की ऊंचाई से पर्यटक ताजमहल, आगरा का किला, मेहताब बाग और यमुना नदी का शानदार नजारा देख सकेंगे। उद्यान विभाग ने शीश महल पार्क में वॉच टावर का निर्माण किया है। दीपावली से पहले इसे पर्यटकों के लिए खोल दिया जाएगा। विभाग ने ताजमहल के पश्चिमी गेट पर स्थित शीश महल पार्क में वॉच टावर का निर्माण किया। वॉच टावर से पर्यटक ताजमहल, आगरा किला और यमुना नदी का एक साथ दीदार कर सकते हैं। इस वॉच टावर के चारों ओर हरियाली है। अब जयंत अखिलेश की मदद करेंगे सतपाल मलिक, बोले महंगाई और बेरोजगारी ने देश को बर्बाद कर दिया। अपने पैतृक गांव हिस्सावदा के प्राथमिक विद्यालय में सामूहिक भोज कार्यक्रम में पहुंचे मेघालय के पूर्व राज्यपाल सतपाल मलिक ने परिवार के साथ भोजन किया और ग्रामीणों से बातचीत की। पत्रकारों से बात करते हुए पूर्व राज्यपाल ने केंद्र की मोदी सरकार को घेरा और कहा कि किसानों की लड़ाई में हमेशा सहयोग देते हुए जयंत चौधरी और akhilesh yadav की मदद करूंगा, क्योंकि मैं इन्हीं से निकला हुआ हूं। Railway में कार्ड के माध्यम से कर सकते हैं पेमेंट। Railway के नियम के अनुसार आपके पास यदि प्लेटफॉर्म टिकट है और यात्रा टिकट नहीं है तो आप ट्रेन में किराए या जुर्माने का भुगतान डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। यानी आपके पास यदि ट्रेन का टिकट नहीं है तो आप ट्रेन में चढ़ने के बाद कार्ड से पेमेंट करके भी टिकट बनवा सकते हैं। कई बार ऐसा देखा गया है कि यात्री को कंफर्म टिकट नहीं मिल पाता, तो ऐसे में Railway की तरफ से भारी पेनाल्टी लगाई जाती है। इस पेनाल्टी का पेमेंट आप कार्ड के माध्यम से कर सकते हैं। कुत्ते के हमले से लोगों को बचाने के लिए नोएडा जल्द बनाएगी डॉग शेल्टर। दिल्ली से सटे नोएडा में पिछले कुछ समय से कुत्तों के हमले के कई मामले सामने आ चुके हैं। इन्हें गंभीरता से लेते हुए नोएडा अथॉरिटी ने बड़ा प्लान तैयार किया, जिसके तहत शहर में 18 डॉग शेल्टर होम बनाने का लक्ष्य रखा गया। पहले पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर 4 शेल्टर होम बनाए जाएंगे। इसके संचालन की जिम्मेदारी सेक्टर की आरडब्ल्यू पर होगी। दरअसल पिछले कई महीनों में सिर्फ नोएडा में ही डॉग बाइट की कई बड़ी घटनाएं सामने आ चुकी हैं। ऐसे में डॉग शेल्टर बनने से इस मामले में काफी हद तक कमी आएगी। ओम प्रकाश की टेंशन बढ़ाएंगे कटप्पा, निकाय चुनाव में सभी सीटों पर उतारेंगे प्रत्याशी। निकाय चुनाव की घोषणा भी नहीं हुई है, लेकिन सियासी गर्मी चरम पर है। दावेदारों के पोस्टर होर्डिंग से निकाय क्षेत्र पट गए। बड़े दलों के साथ छोटे दल भी पूरी ताकत के साथ मैदान में उतरने की तैयारी कर रही हैं। सुबह सपा से अलग होकर सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी का गठन करने वाले महेंद्र राजभर ने भी निकाय चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी। उनकी पार्टी सभी सीट्स पर उम्मीदवार उतारेगी। इससे ओम प्रकाश राजभर का टेंशन बढ़ना तय है।
लखनऊ के इकाना स्टेडियम में आज भारत दक्षिण अफ्रीका बीच होगा पहला वनडे मैच। भारतीय क्रिकेट टीम और दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम के बीच वनडे सीरीज की शुरुआत हो गई है। Ekana international cricket stadium Lucknow में आज टीम इंडिया से दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम भिड़ेगी। ये दिन रात वनडे है। लखनऊ क्रिकेट प्रेमी मैच को लेकर बेहद उत्साहित है। सभी अपने टिकट के जुगाड़ में लग गए। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी टीम इंडिया और दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम के बीच होने वाले इस मुकाबले को देख सकते हैं। भारत क्रिकेट टीम के कप्तान शिखर धवन और दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम की कप्तानी टेम्बा बावुमा को सौंपी गई है। तिकुनिया कांड की बरसी पर राकेश टिकैत बोले, 26 नवंबर को किसानों का होगा देशव्यापी प्रदर्शन। किसान नेता राकेश टिकैत ने मोदी सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि मृतक किसानों के न्याय के लिए लड़ाई जारी रहेगी। इसके साथ ही उन्होंने 26 नवंबर को देशव्यापी आंदोलन की बात कही। दिवाली छठ के लिए Railway चलाएगा पूजा स्पेशल। त्योहारी सीजन में यात्रा करने वाले पूर्वांचल के लोगों को Railway ने बड़ी राहत दी। दशहरा, दिवाली और छठ पूजा पर प्रवासियों को आवागमन में परेशानी न हो, इसके लिए Railway ने कुछ पूजा स्पेशल ट्रेन का संचालन शुरू कर दिया, जबकि आगामी कुछ दिनों में करीब आधा दर्जन और पूजा स्पेशल ट्रेन का संचालन शुरू हो जाएगा। लोगों को त्योहारों में दिल्ली, मुंबई और दक्षिण भारत से गोरखपुर आने वाली ट्रेन का कंफर्म टिकट नहीं मिल पा रहा। मुलायम सिंह की हालत स्थिर। सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव की हालत स्थिर बनी हुई है। इस बीच बुधवार को उनका हाल जानने हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर मेदांता अस्पताल पहुंचे। उसके बाद राजद प्रमुख लालू यादव और तेजस्वी भी मेदांता अस्पताल पहुंचे। UP में अगले पांच दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी, लेकिन uttar pradesh समेत कई हिस्सों में एक बार फिर से जमकर बरसात ने दस्तक दे दी है। uttar pradesh के कई जिलों में बुधवार को भारी बारिश हुई, जबकि आने वाले दिनों में भी ऐसा ही मौसम बना रहने का अनुमान है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि uttar pradesh और उत्तराखंड के कई जिलों में भारी बारिश अगले कुछ दिनों तक जारी रहेगी। पूर्वी UP के हिस्से में अगले पांच दिनों तक बारिश के आसार हैं। इसके अलावा उड़ीसा, तटीय आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में भी अगले दो से तीन दिनों तक भारी बरसात होगी। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में UP खोलेगा नए क्षेत्र में निवेश के द्वार। uttar pradesh उद्यमियों को अब निवेश के नए क्षेत्र में आने का न्योता देगी। ये नए क्षेत्र circular economy, solid waste management, animation, visual effect, खिलौना उद्योग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस व अस्पताल निर्माण के हैं। इन सेक्टर में निवेश के लिए आकर्षक नीतियों का पैकेज तैयार किया जा रहा है। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 के दुनिया भर के बड़ी कंपनीज को आमंत्रित करने के लिए योगी सरकार ने निवेश के नए क्षेत्र तलाशे और उसके लिए तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। UP विधानमंडल में ढूंढे जा रहे हैं शर्मीले विधायक।
UP विधानमंडल के सियासी इतिहास में पहली बार एक दिन दोनों सदनों की कार्यवाही सिर्फ महिला विधायकों के नाम रही। अब एक बार फिर से UP विधानमंडल नई पहल करने जा रहा है। इस बार ऐसे विधायक जिन्होंने अभी तक विधानसभा और विधान परिषद की कार्यवाही में एक भी शब्द नहीं बोला, ऐसे शर्मीले व चुप्पी साध कर सदन के कोने में बैठे रहने वाले विधायकों के लिए विशेष सत्र आयोजित किया जाएगा। विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना ने अफसरों को निर्देश दिया कि ये ऐसे शर्मीले विधायकों की तलाश की जाए, उनकी लिस्ट बनाई जाए और उनके बारे में सारा ब्यौरा एकत्र किया जाए। ऐसी उम्मीद की जा रही है कि आने वाले शीतकालीन सत्र में सदन में न बोलने वाले विधायकों की एक दिन का विशेष सत्र आयोजित किया जाएगा। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।